और विजय जी, सैकड़ों लोगों की हत्या, अनगिनत लोगों की जमीनों पर कब्जा, अपहरण, फिरौती, इसके अलावा जो अभी रेड पड़ी है उसमें बेहिसाब बेनामी संपत्तियों के कागजात, दस्तावेज, 80 लाख के आसपास कैश बरामद हुआ है। जो घोषित रूप से माफिया हो उसका अगर अंत हो जाता है, वो चाहे जैसे हुआ है, उसके लिए न्यायिक आयोग का गठन कर दिया गया है, 3 सदस्यीय, वो अपनी रिपोर्ट देगा। और जिन पुलिस वालों पर उसकी सुरक्षा का दायित्व था उनको सस्पेंड भी कर दिया गया है कि आपने एक लापरवाही दिखाई है। मीडिया के रोल पर मैं बाद में आऊँगा, लेकिन अगर इतना बड़ा माफिया है और उसको मार दिया गया है, किसी के द्वारा भी मारा गया है, उसके प्रति हमदर्दी क्यों? ये कोई मसीहा थोड़ा था कि गरीबों के कल्याण के लिए काम कर रहा था कि या समाज सेवा में लगा हुआ था, या देश को कोई बहुत बड़ी क्षति हो गई है इसके जाने से।
सर, जैसा मैंने कहा कि घूम फिर के मुद्दा वही आता है, चाहे आप मीडिया की बात करें, चाहे आप पॉलिटिकल सिस्टम की बात करें, चाहे आप बाकी लोगों की बात करें। वही तो मैं कह रहा हूं कि जो इसके यहाँ से क्रिमिनल रिकॉर्ड्स मिल रहे हैं, जो इसने अनैतिक रूप से संपत्ति अर्जित करी, आम आदमी को डरा धमका के उसकी जायदाद पे कब्जा किया, लोगों की हत्याएं हुई, इन्होंने समाज में कौन सा अच्छा काम किया है? अगर ये बता दें ये लोग जो रो रहे हैं, तो हमें भी शायद जानकारी मिलेगी कि नहीं नहीं देखिए ये एक महात्मा आदमी थे, एक्सेप्शनली कभी-कभी क्राइम हो जाता। मतलब अगर 100 क्राइम किए होंगे तो 1000 काम अच्छे भी किए होंगे। मैं भी ये बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहता हूँ। तो वो कम से कम वो 1000 काम गिनवा तो दें, तो वन इज टू टेन के रेशियो में हम क्राइम जस्टिफाई कर सकते हैं, मान लीजिए थ्योरेटिकली में, हालांकि कोई क्राइम जस्टिफाई होता नहीं है। लेकिन सवाल यहाँ पे यही आ जाता है कि उन लोगों को ये सब चीजें नहीं दिखती हैं, क्योंकि यहाँ पे मुद्दा अतीक नहीं है, यहाँ पे राजनीति है कि किस तरह से माइनॉरिटी कमीशन कमेटी कम्युनिटी के अंदर ये बार-बार ये दहशत फैलाई जाए कि साहब जो सरकार इस समय है वो आपके हित में नहीं है, आप हमारे साथ आओ। क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये बाकी ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज के पास एजेंडा है क्या, ये तो बताओ सर। ये क्या कह के जनता के बीच में जाएंगे कि योगी साहब ने बहुत अच्छा काम किया है, हमें पता है ही वाज ग्रेट, लेकिन वोट हमें दो। क्या ऐसे चुनाव जीते जाएंगे? या ये डराया जाएगा कि देखिए वहां पे तो सिर्फ वो हिंदूवादी लोग हैं, आप हिंदूवादी नहीं हो, आप किसी और धर्म से हो तो आप तो वहां सुरक्षित नहीं हो, आप हमारे साथ आ जाओ।
और आपकी गारंटी हम लेते हैं, आपका रिप्रेजेंटेशन हम करेंगे, क्या ये मकसद है? तो सवाल बहुत सिंपल है सर कि चाहे वो हमारे दोस्त माइनॉरिटी कम्युनिटी में हो या मेजॉरिटी में हो, अपराधी किसी का सगा नहीं होता है। क्योंकि अगर आप देखेंगे अतीक अहमद ने अपने ही रिश्तेदारों की जमीन पे कब्जा कर लिया, ऐसे वीडियो भरे पड़े हैं इंटरनेट पे, उनके घर के घर तोड़ के उनकी जमीन पे कब्जा कर लिया और वो उसके अपने रिश्तेदार हैं। तो आतंकवादी का और इस तरह के माफिया का कोई दीन ईमान नहीं होता है। तो आप फिर किस दीन ईमान के साथ उसको जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं? क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि इसको क्रिमिनल बनाने में दीन ईमान का रोल था? क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये मजहब का फॉलो कर रहा था प्रिंसिपल्स? क्या आप ये कहना चाह रहे हैं? तो जब आपको पता है कि कोई भी मजहब ये बात नहीं सिखा रहा है कि आप जाके मर्डर कर दीजिए, आप इस तरह का क्राइम कर दीजिए, पड़ोस की जमीनों पे कब्जा कर लीजिए, अपहरण कर लीजिए, अगर आपको लगता है कि आप में से किसी का धर्म ये नहीं सिखाता है तो फिर अतीक को आप क्रिमिनल की तरह ट्रीट करिए ना, फिर उसके साथ रिलीजन क्यों जोड़ते हैं? क्योंकि रिलीजियस काम तो उसने कुछ किया नहीं। हाँ, वो बहुत बड़ा महात्मा होता, उसने कुछ बड़े अच्छे अच्छे काम किए होते, यूनिवर्सिटीज चला रहा होता, फ्री एजुकेशन दे रहा होता, बच्चियों को शिक्षा दे रहा होता, महिलाओं के लिए कुछ कर रहा होता, और साथ ही साथ रॉबिनहुड की तरह क्राइम भी कर रहा होता, तब तो सर समाज में एक सहानुभूति हो सकती थी कि यार आदमी तो गलत था लेकिन गलत ढंग का पैसा सही जगह लगाता था, ये तो क्रेडिट देना चाहिए, या तो ऐसा कोई काम दिखाएं। तो ये मेरा यही कहना है सर कि इस बात को लेके कोई मुद्दा बनता नहीं है। ये स्वार्थ की दुनिया है, स्वार्थ की राजनीति है। हर आदमी को अतीक अहमद में कुछ ना कुछ अपना फायदा दिख रहा है, इसलिए उसका नाम का इस्तेमाल होगा।